हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आखिर क्यों प्रियंका ने सेरोगेसी के जरिए बच्चा पैदा करना सही समझा? पूरी बात की खबर जानने के लिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आप भी प्रियंका चोपड़ा के फैन हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें। दोस्तों, प्रियंका चोपड़ा के सेरोगेसी के जरिए मां बनने पर कई सवाल खड़े हो गए हैं। एक तरफ जहां प्रियंका को मां बनने पर बधाइयां मिल रही हैं, तो वहीं दूसरी ओर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो प्रियंका की सेरोगेसी सर्जरी के फैसले से नाखुश हैं। लेकिन अब इस बात का खुलासा हो गया है कि आखिर क्यों प्रियंका ने खुद बच्चे को जन्म ना देकर सेरोगेसी का रास्ता अपनाया। अमेरिका की सबसे बड़ी न्यूज़ पोर्टल के मुताबिक, डेली मेल के मुताबिक, प्रियंका का काम में व्यस्त रहना इसका एक सबसे बड़ा कारण है। दूसरी तरफ प्रियंका उनतालीस वर्ष की हो चुकी है। इस उम्र में महिला को बच्चा पैदा करने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। हालांकि प्रियंका काफ़ी फिट है और वह बच्चा भी पैदा कर सकती हैं, लेकिन काम में ज़्यादा बिजी होने के कारण वह बच्चे को सही से पालन पोषण नहीं कर सकती थी। बढ़ती उम्र की वजह से उन्हें बच्चे का ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता और अगर कोई दिक्कत होती तो इसका सीधा असर बच्चे पर पड़ता है। प्रियंका ने इसी वजह से कई बड़े-बड़े डॉक्टरों से सलाह ली और उसके बाद ही सेरोगेसी के ज़रिए बच्चा पैदा करने का फैसला लिया। हालांकि ये फैसला प्रियंका के लिए कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं रहा, क्योंकि इस बच्ची का जन्म बारह हफ्ते पहले ही हो गया और ये बच्ची अभी कैलिफोर्निया के अस्पताल में भर्ती है। भले ही प्रियंका को मां बनने की खुशी मिली हो, लेकिन जब तक उनकी बच्ची घर सही सलामत वापस नहीं आ जाती तब तक प्रियंका की सांसें ऐसे ही अटकी रहेंगी। वैसे दोस्तों, प्रियंका के इस फैसले पर आपका क्या कहना है? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।